Stock trading 360 में गाइस आपका फिर से स्वागत है एक नए stock object one information systems limited. एक छोटी सी आईटी कंपनी है गाइस जो IT products and solutions customers across banking, insurance, professional services. तो ये आईटी कंपनी है basically object one information system, और एक बहुत ही छोटे मार्केट कैप की कंपनी है, मात्र 11 करोड़ की कंपनी है। तो एक बहुत ही छोटी कंपनी है। तो गाइस इसमें थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म का नज़रिया हो, पाँच साल दस साल तक का नज़रिया हो, तो आप इसमें बल्क में इसके शेयर्स बाय कर सकते हैं, लाइक हज़ार शेयर्स इसके बाय कर सकते हैं। सो मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इसकी जो जिस लेवल पर अभी कंपनी है, कंपनी का जो आर ओ ई है एंड आर ओ सी है वो काफ़ी अच्छा है। और जिस लेवल पर कंपनी है, जिस, जिस छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है, फिर भी टेन प्लस टेन के आसपास इनका अभी R O E and R O C है। स्टॉक वैल्यू की बात करें, पी ई की बात करें, तो जो पाँच दशमलव पाँच आठ पर अभी है स्टॉक पी ई, और इंडस्ट्री पी की बात करें तो तीस का है, तो काफ़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक है। बुक वैल्यू ही आप देखेंगे गाइस तो ये चौदह रुपये के आसपास की बुक वैल्यू है, और जो करंट प्राइस है इसकी वो टेन पॉइंट एट, दस रुपये अस्सी पैसे के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है कंपनी का स्टॉक। तो बुक वैल्यू से अभी भी काफ़ी नीचे है। बावन वीक हाई की बात करूँ गाइस तो सत्रह रुपये चालीस पैसे का हाई लगाया है स्टॉक ने, और कंपनी पे मात्र पाँच करोड़ के आसपास का कंपनी पर डेट है। तो हम यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ों को इंटर रिलेट करेंगे कि आ, हम तो कंपेयर करेंगे कि ये ग्यारह साढ़े ग्यारह करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी है जिसमें पाँच करोड़ का डेट है। तो इन चीज़ों को हम ध्यान रखेंगे गाइस। और चार्ट पर आप देखेंगे कि चार्ट में अपना बावन वीक हाई लगाने के बाद में स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुका है, और अभी फिर से जंप और अपसाइड दिखाने की तैयारी में है स्टॉक, तो काफ़ी ऊपर भी जा सकता है। अब क्योंकि रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं तो एक सपोर्टिव एक चीज़ है कि रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आए हैं, तो चांसेस है कि इसमें अपसाइड आपको लग जाते हुए दिखेगा। बात करें मार्च के क्वार्टर में तो जो नौ दस करोड़ के आसपास का कंपनी को प्रॉफिट हुआ था, अभी वो अट्ठारह करोड़ के आसपास हुआ है। सो मैं आ, मैं हाँ जी करोड़ में ही है सारे फिगर्स। तो आप देखेंगे कि जो कंपनी का जो मार्च क्वार्टर था उसमें दस करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, अभी जून क्वार्टर में जस्ट डबल हो चुका है। और अगर हम पिछले साल जून की जून की बात करें तो ऑलमोस्ट तीन गुने के आसपास, लगभग ढाई से तीन गुने के आसपास कंपनी को सेल्स रेवेन्यू जो है इतना इतना अच्छा इन्होंने मतलब प्रदर्शन किया है कि इनका सेल्स और रेवेन्यू जो है वो ढाई से तीन गुना इंक्रीज़ हुआ है। सो ऑपरेटिंग नेट प्रॉफिट की, नॉट नेट प्रॉफिट की बात करते हैं गाइस, तो नेट प्रॉफिट आप देखेंगे इस स्टॉक का जो 26 लाख के आसपास था, पिछले साल और 50 लाख का था मार्च क्वार्टर में, अभी 90 लाख के आसपास हो चुका है। एक करोड़ के आसपास का ये नेट प्रॉफिट है कंपनी का। तो आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है स्टॉक ने, कंपनी ने। और अगर हम बात करें रिजर्व्स की, जैसा कि मैंने ऊपर दिखाया था आपको पाँच करोड़ के आसपास का कंपनी पर डेट है। तो अभी आप देखेंगे कि कंपनी के पास रिजर्व्स जो हैं 4.89 के रिजर्व्स हैं, करोड़ के रिजर्व्स हैं 4.89 करोड़ के। पाँच करोड़ के आसपास के कंपनी के पास रिजर्व्स है और पाँच करोड़ के आसपास का ही कंपनी पर बोरोइंग्स है, जो डेट है। तो कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है और काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रही है इस कंपनी। प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है इस छोटे से कंपनी में जो सोलह परसेंट की होल्डिंग है और मात्र तिरासी परसेंट की जो होल्डिंग है वो पब्लिक की होल्डिंग है। सो पब्लिक की होल्डिंग थोड़ी ज़्यादा है और प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी कम है, क्योंकि छोटा सा छोटी सी कंपनी है, छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है। आप इसमें हज़ार पाँच सौ शेयर्स लेके इस इसमें लेके चल सकते हैं। लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखें इस स्टॉक में। एंड बाकी क्योंकि छोटे छोटे स्टॉक, छोटे मार्केट कैप की कंपनी है तो काफ़ी रिस्की भी हो होते हैं इस तरह की कंपनी। कभी भी कोई भी एक निगेटिव न्यूज़ फ्लैश होती है या कोई भी स्कैम होता है किसी भी कंपनी में, ज़रूरी नहीं किसी कंपनी में हो, बट किसी भी ऐसा होता है तो उसमें ज़्यादा चांसेस होते हैं कि इस जो कंपनी में जो भी आपकी होल्डिंग बनी हुई होती है वो सारी की सारी ज़ीरो हो सकती है और कंपनी डीलिस्ट भी हो सकती है, कुछ भी कुछ भी हो सकता है क्योंकि छोटी कंपनी है। बट जहाँ तक मैं, मेरा एनालिसिस कहता है कि गाइज़ ये क्योंकि कर्जा नहीं है कंपनी पर, किसी भी ऐसी स्टेज में नहीं है, जीएसएम स्टेज में नहीं है कंपनी की जो कैटेगरी है बीएसई पर जैसे मैंने देखा, तो काफ़ी अच्छा स्टॉक है। आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए बन सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के लिए इसमें कुछ शेयर्स बाय कर सकते हैं, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग। एंड लॉन्ग टर्म का नज़रिया रखिए इस स्टॉक में। multibagger रिटर्न्स आपको दे सकती है कि जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, क्योंकि मार्च में जो नौ करोड़ का प्रॉफिट था, रेवेन्यू था, वो अभी अट्ठारह करोड़ के आसपास का हो चुका है। तो डबल, डबल ग्रोथ से कंपनी जो है वो परफॉर्म कर रही है। तो आने वाले टाइम में भी अच्छा परफॉर्म अगर करती है कंपनी तो आपको ये जो स्टॉक अभी जो दस रुपये पर ट्रेड कर रहा है आपको पचास या सौ रुपये पर भी जाता हुआ देख सकता है। तो गाइस बने रहिएगा इस स्टॉक के साथ, आ, और अगर आपकी पोजीशन नहीं है तो आप इसमें और स्टॉक बाय कर सकते हैं। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी कंसल्ट कर सकते हैं। So thank you so much guys and all the best.